आज में लेके आई हूं बैंगन की बहुत यूनीक रेसिपी इतनी एजी और टेस्टी रेसिपी आपने कभी ट्राइ नहीं कियोगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं मैंने लिये हैं छे से साथ लहसुन के पीस उसमें डाली हमने चार हरी मिर्च अच्छा से इनको क्रश कर लिया अब इस के दालेंगे अधी चमच लाल मिर्च एक चथाई चमच हल्दी धनिया पाउडर आदी चमच जीरा पाउडर आप चाहे तो इसमें काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं और स्वाधनु नमक डालेंगे थोड़ा सा पानी डाल के मिक्स कर लेंगे अच्छे से यहां मैंने 2-3 टेबल स्पून पानी एड़ किया है, पेस्ट बनके रेडी है, अब चलते तड़के की और, यहां मैंने डाला है 2 टेबल स्पून वेजिटेबल ओयल और 2 टेबल स्पून मैं डाल रेजिए सरसो का तेल, ऐसा कहने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, इसमें राय और थोड़ा सा जीरा, याने के राय और जीरे का तड़का लगने के बाद इसमें डाल रेडी करके रखा था, फ्लेम को रखेंगे मेडियम, इस मसाले को तब तक पकाना है, जब तक तेल अलग नहीं हो जाता है, याने के तेल उपर आ जाएगा, मसाला नीचे बैठ ज काटके रखा था, आपको ध्यान इतना रखना है कि बैगन के साइज छोटी होनी चाहिए, इसमें डारेक्ली बैगन डाल लेंगे, और मिक्स कर लेंगे अच्छे से एक बार, और लो फ्लेम पे ढखके पकाएंगे इसे दो से तीन मिनिट, बीच बीच में गुमाते भी रहे जब तक बैगन पकते नहीं है, हमें लो फ्लेम पे इसे पकाना है, अगर आपको लगता है कि मसाला जल रहा है तो आप थोड़ा सा पानी इसमें एड कर दे, तो देखिए थोड़ी देर बाद बैगन काफी अच्छे से पक चुके है, थोड़ी देर बाद मैं इसका धकन याने कि 2-3 टेबल स्पून हे पानी एड करना है, और फिर से धक्या पकाया जब तक पकता नहीं है, तो मैंने यहां डाला 1-2 टेबल स्पून पानी, मिक्स कर लिया अच्छे से, और फिर से धक्या पकने दिया है, एंड में 1-2 मिनिट बैगन को अच्छे से मीडियम फ्लेम पर ओपन ली ही पकाना है, उससे क्या होगा, काफी अच्छा टेस्ट आ जाएगा, बैगन फ्राय बनके रेडी है, जरूर इस रेसिपी को घर पर ट्राय करें, मेरा वीडियो पसंद आया हो, तो चैनल को जरू सब्सक्राइब करें